हेलो जी, good evening. Good evening Anju Joshi. आवाज आ रही है भाई, बताइएगा। Good evening Ashish, Mahesh, Rajat, आवाज क्लियर है जी? बिल्कुल एकदम बिल्कुल। जय Shri Shyam. Good evening Khemraj, good evening Nisha. Sir छुट्टी पे नहीं निशा, छुट्टी पे नहीं है बिल्कुल। Good evening Sachin, Rajat, Simranjeet, Rohit Sharma, good evening जी। साक्षी गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ANATOMY WALE GURUJI में। चलिए जी बिल्कुल आ गए हैं हम। अजय सामोता गुड इवनिंग। क्या बात है सामोता जी, आजकल आप प्रेजेंट नहीं रहते हो। शाहिद महाकाल गुड इवनिंग। आशीष ने तो सबसे पहले वो क्वेश्चन कर लिया कि सर जी ब्लेडर से यूरिन कितना निकलेगा। <laughs> रुक जाओ आशीष जी, थोड़ा सा इंतजार और कर लो आप, डाटा भी बता देंगे आपको कि कितना यूरिन पास आउट होगा। तब उस तक पहुंचिए तो सही, पहले ब्लेडर तक पहुंचिए तो सही, पहले नेफ्रॉन के अंदर ही घुसे पड़े अपन, नेफ्रॉन को क्लियर कर लें अपन। डाउट नहीं रखेंगे आपका, एक भी डाउट ऐसा नहीं रखेंगे जो आपको नहीं आता हो, ठीक है जी। अब रेगुलर रहेंगे। ओके सामोता जी बिल्कुल, ओके पंकज जी, जय भीम जी बिल्कुल। चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट टाइम जो डिस्कशन हुआ था कुछ ब्लर रिएक्शंस हो गई थी बीच के अंदर, तो आपको समझ में नहीं आई थी बातें, बट फिर भी थोड़ा सा अपन आ, नमस्ते जी अंजुल बिल्कुल। तो लास्ट टाइम जितना हुआ था उसको थोड़ा सा रिकैप करके आगे की तरफ बढ़ते हैं, यूरिन फॉर्मेशन को फिनिश करते हैं, राइट। ज्यादा टिपिकल लेवल में नहीं पहुंचेंगे, आराम से जो जो बातें कंसीडर करनी है वो फर्स्ट फटाफट कंसीडर कर लेते हैं और यूरिन फॉर्मेशन को आज फिनिश करेंगे जी। कल की क्लास में यूरेटर, ब्लेडर और आगे यूरेथ्रा के बारे में बात करेंगे, ठीक है जी। ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड अप्रिसिएशन पंकज जी, आपका अप्रिसिएशन अच्छा लगा हमें। URINARY SYSTEM, इसमें अपन डिस्कस कर रहे थे यूरिन का फॉर्मेशन कैसे होता है। यूरिन के फॉर्मेशन के लिए हमने तीन स्टेप पढ़े थे। सबसे पहला था फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन अपन ने करवा लिया था। फिल्ट्रेशन कैसे होगा? आर्टरी से ब्लड आएगा, एफरेंट आर्ट्रियोल से, एफरेंट आर्ट्रियोल से ग्लोमेरुलर कैपिलरी में, और कैपिलरी के अंदर होते हैं फेनेस्ट्रे। फेनेस्ट्रे से छोटे-छोटे जो होल्स होते हैं उनके थ्रू फिर वो लगातार फिल्टर होता रहेगा। ड्यूरिंग द फिल्ट्रेशन वहाँ पे आपको तीन टाइप के प्रेशर्स मिलेंगे, वो अलग-अलग टाइप के प्रेशर्स अपन ने डिस्कस कर लिए हैं। कौन-कौन से प्रेशर हैं आप में से ही कुछ लोग मुझे बता देंगे अभी। Capsular hydrostatic pressure, glomerular hydrostatic pressure, blood colloidal osmotic pressure, right. इतने प्रेशर्स अपने डिस्कस किए थे। अल्टीमेटली नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर आ गया था 10 एम एम ऑफ एच जी। जिन बच्चों ने पीछे क्लास नहीं ली है वो आराम से प्ले लिस्ट में जाकर के चैप्टर को रिवाइज कर सकते हैं, वहाँ पे अपने प्रेशर के बारे में डिटेल में बता दिया है, ठीक है जी। सर बोर्ड को थोड़ा राइट साइड कर लो, बोर्ड को राइट में नहीं करना, कैमरे को राइट में करना है, ठीक है जी। बोर्ड एकदम पूरी तरह से स्टेबल है यहाँ पे। ओके जी, रेनू जी ने कहा गुड इवनिंग, गुड इवनिंग जी, बिल्कुल। चलिए सुनिए ध्यान से, कोई बात नहीं, ये वाला पोर्शन मैं अलग से समझा दूँगा, डोंट वरी रहो। जो अगर आपको कवर नहीं हो रहा है वो यहाँ पे बता दिया जाएगा, फिकर नॉट. ओके, आगे बढ़ूं मैं। Okay, net filtration pressure ultimately था 10 एम एम ऑफ एच जी, जिसकी वजह से वो फिल्टर होकर के आ रहा था। जो पार्ट फिल्टर होके आ रहा था उस फिल्ट्रेशन को नाम दे रहे थे अपन, यहाँ से जो फिल्टर होकर के आ रहा था बोमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलर वाले पोर्शन से, उसको बोल रहे थे नेफ्रिक फिल्ट्रेट, ठीक। जीएफआर के बारे में क्या बताया था मैंने, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट क्या होती है, दोनों किडनी के मिलियन नेफ्रॉन, ध्यान से सुनिएगा, दोनों किडनी के मिलियंस नेफ्रॉन एक मिनट में कितना नेफ्रिक फिल्ट्रेट बनाते हैं, that is the glomerular filtration. ये जो नेफ्रिक फिल्ट्रेट आ रहा था वो आपको बताना है कि दोनों किडनी के मिलियंस नेफ्रॉन एक मिनट में कितना नेफ्रिक फिल्ट्रेट बनाते हैं, that is the glomerular filtration rate. इसके बारे में अपने डिस्कस किया था 125 ml पर मिनट, 125 ml पर मिनट, इतना डिस्कशन अपन ने कर लिया था, राइट। 105 ml पर मिनट फीमेल के केस में होता है। सीधा सीधा कह दें कि जीएफआर रेट फीमेल में कम होती है, मेल के अंदर ज्यादा होती है, इतना कंसिडर कर लिया था। इसके बाद में अपने क्या बताया था, इसके बाद बताया था अपन पहुँचे थे पीसीटी के अंदर, जो भी नेफ्रिक फिल्ट्रेट पार्ट था वो नेफ्रिक फिल्ट्रेट अल्टीमेटली आ किसमें रहा था, पीसीटी के अंदर, या यूँ कह दो रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर। रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर इंक्लूडेड पार्ट कौन कौन से हैं, PCT, loop of Henle, DCT, collecting ducts, right. इतना पोर्शन अपन ने डिस्कस कर दिया था। आज आपको समझना है कि कौन कौन से पार्ट हैं जो फिल्ट्रेशन के बाद रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। इसके लिए भी अपने पर्टिकुलर क्या कहा था, 125 ml पर मिनट, ये अमाउंट कम नहीं है, ये अमाउंट आप पर डे के हिसाब से डिवाइड करोगे तो ये अमाउंट बहुत ज्यादा चली जाएगी, राइट बच्चा लोग। इतनी बात समझ में आई कि इत-, ये अगर आप 125 ml पर मिनट को अगर आप वन डे के हिसाब से काउंट करेंगे तो ये बहुत ज्यादा हो जाएगी, ठीक है जी। <clears throat> इसके बाद अपन आगे बढ़ें कि इसके बाद की सिचुएशन क्या रहती है। अब फोकस करना है पूरे चैप्टर के अंदर कि आज फिल्ट्रेशन कैसे होगा, रीएब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन कैसे होगा। ये तो कंफर्म है कि पीसीटी के अंदर मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन हो जाता है। पीसीटी के अंदर मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन हो जाता है। ये मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन कैसे होता है वो भी समझेंगे अपन। मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन के लिए पीसीटी के अंदर होते हैं विलाइज, राइट। ये विलाइज पीसीटी के अंदर सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं। ये सरफेस एरिया इस तरीके से होता है, देखिएगा एक बार। ये आपके सामने जो रेड कलर में शो कर रखा है मैंने, ये यहाँ के क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स होते हैं। पीसीटी के अंदर यहाँ के क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स होते हैं, क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स। पीसीटी के अंदर यही क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स क्या करवाते हैं, मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन। तो एक क्वेश्चन बनता है डायरेक्टली कि maximum reabsorption occur in the, तो आप कहेंगे प्रॉक्सिमल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल्स। ऐसा क्यों? क्योंकि वहां पे विलाई सबसे ज्यादा प्रेजेंट होते हैं और वो उसका सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, इसीलिए वहां पे रीएब्जॉर्प्शन की पावर ज्यादा होती है। डन, आगे बढ़ूं मैं? ओके। इसके बाद क्या हुआ था, यहां पे ये जो रीएब्जॉर्प्टिव सेल्स थी, यहां पे रीएब्जॉर्प्टिव सेल्स मतलब विलाइज वगैरह थी या क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स थी, इन्होंने रीएब्जॉर्प्शन करवाया। किन किन चीजों का रीएब्जॉर्प्शन करवाया? यहां से बन करके जो नेफ्रिक फिल्ट्रेट आ रहा है उसमें से ज्यादातर क्या है, वाटर, राइट। वो नेफ्रिक फिल्ट्रेट के अंदर मैक्सिमम क्या है, वाटर ही तो है। अपन ने कहा ना 125 एमएल पर मिनट, ये अमाउंट कम नहीं है। अब इसमें से क्या होगा, 70 टू 80% तो वाटर रीएब्जॉर्ब कर लिया जाएगा पीसीटी में ही। 70 टू 80% वाटर रीएब्जॉर्ब कर लिया जाएगा पीसीटी में ही। इसके अलावा सोडियम आयन, पोटेशियम आयन वो भी रीएब्जॉर्ब हो जाएंगे, ठीक। अगला, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड 100% रीएब्जॉर्प्शन होते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है पीसीटी के अंदर ऐसे कौन से कंपोनेंट्स हैं जो 100% रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं, तो दो नाम याद रखने हैं आपको, ग्लूकोज एंड अमाइनो एसिड। जितना भी इसमें आया वो सारा का सारा रीएब्जॉर्ब हो करके किसमें चला गया, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में, यानी ब्लड को वापस लौटा दिया जाता है। डन। ये तो थी एक नॉर्मल कंडीशन। कई बार क्या होता है कि हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। मैं एक बार देख लेता हूं कि आपकी क्यूरीज क्या चल रही है। सचिन, योगेश, अंजुल, पंकज, अरे पटवारी को, अरे छोड़ो ना आप एक बार, आप सिर्फ यहाँ पे बोर्ड पे फोकस करो, कोई दिक्कत नहीं है, हमें इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप आराम से इस पे बोर्ड पे फोकस करेंगे, जितना आपको बढ़िया तरीके से मिल रहा है उसको गेन करने की कोशिश करें। आपके डाउट, आपके क्यूरीज, आपके क्वेश्चंस मोस्ट वेलकम, ठीक है। बाकी नेगलेक्ट चीजों पे आप ध्यान नहीं देंगे, ये आप कंफर्म मान के चलिए। इररेलिवेंट बातें यहां पे ना करें तो ज्यादा बढ़िया।
<laughs> निशा ने कहा मैं हूं पटवारी जी, बिल्कुल ओके जी, ठीक है जी, कोई बात नहीं, आप जो भी हैं पटवारी हैं, जो भी हैं, ठीक है, जैसे भी हैं, सुनिए ध्यान से। अब आपको इस पे फोकस करना है, आप इस पे ज्यादा फोकस करेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आएगी, अदरवाइज आप रिपीटेशन में लेंगे कि सर ये क्या हुआ। आप चैटिंग पे बिल्कुल फोकस ना करें, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं, आप यहां पे पूरा फोकस करेंगे तो कंफर्म आपको सारी बातें समझ में आएगी। वन बाय वन करके मैं एक एक चीज बता बता के आपको कंसिडर करवा रहा हूं ताकि दिमाग में सेट हो जाए। पर्टिकुलर क्वेश्चन बनना क्या है, मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन पीसीटी के अंदर। इसके अलावा ऐसे कौन से कंपोनेंट है जो 100% रीएब्जॉर्ब होते हैं, तो ग्लूकोज और अमाइनो एसिड 100% रीएब्जॉर्ब हो जाएंगे। कई बार क्या होता है कि ब्लड का ग्लूकोज लेवल, ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। नॉर्मली अपन जो मानते हैं वो यहां पे लिखा हुआ है, नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल होता है 100 mg पर 100 ml। कुछ बुक्स के अंदर इसको लिखा गया है 80 टू 120, ठीक है जी। तो इसको 80 टू 120, ये तो एक पूरा आपको एक रेंज बता दिया, पर आपको एवरेज मान के चलना है 100 mg पर 100 ml, इतना आपको ब्लड ग्लूकोज लेवल मान के चलना है कि नॉर्मल होता है। कई बार क्या होता है कि ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल कितना बढ़ जाएगा, तो आप खुद कहेंगे कि सर ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल अगर 180 मिलीग्राम पर 100 ml से ज्यादा हो जाए, यहां लिखा हुआ है ये वैल्यू, अगर मान लीजिए कि ब्लड के अंदर 180 मिलीग्राम पर 100 ml से ज्यादा हो जाए ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल, ऐसी कंडीशन में फिर ग्लूकोज को शरीर से बाहर निकालना जरूरी होता है। ठीक है बच्चा लोग, इसी कंडीशन को बोलते हैं पर रीनल, रीनल थ्रेशोल्ड। ये बात आप ध्यान रखेंगे, रीनल थ्रेशोल्ड वैल्यू कितनी होती है कि कब तक जाकर के हमारी बॉडी उसको आराम से कंपनसेट कर पाएगी कि भैया इतना तो ग्लूकोज रहना ही चाहिए। तो इतने ग्लूकोज को रहने के लिए आपके पास कंपोनेंट होना चाहिए कि सर 180 तक तो बॉडी झेल जाएगा, अगर ब्लड ग्लूकोज का लेवल 180 से कम और 180 तक है तो झेल जाएगा, और 180 और उससे अबोव अगर हो गया तो ऐसी कंडीशन में फिर क्या होगा, ग्लूकोज को शरीर से बाहर निकालना पड़ेगा। इसी कंडीशन को बोलते हैं ग्लाइकोसूरिया, यूरिन के साथ ग्लूकोज का बाहर निकलना। आप पढ़ेंगे एक condition diabetes mellitus and diabetes insipidus. Diabetes का मतलब होता है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, डायबिटीज का मतलब ही मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है। इसके अलावा मेलिटस का मतलब होता है स्वीट। अगर यूरिन के अंदर ग्लूकोज आ रहा है that means वहां पे क्या है, ग्लाइकोसूरिया है, यानी उसके अंदर वो क्या है, मेलिटस की कंडीशन हो सकती है, राइट। डायबिटीज इंसिपिडस, इंसिपिडस का मतलब होता है टेस्टलेस। अगर यूरिन के अंदर ग्लूकोज की मात्रा नहीं है अगर यूरिन के अंदर ग्लूकोज की मात्रा नहीं है, इस कंडीशन को बोलते हैं diabetes insipidus. Insipidus directly link to the ADH hormone, anti diuretic hormone. आपको मैं आगे बताऊंगा कि कैसे अगर हमारी बॉडी में एडीएच का लेवल कम हो जाता है तो यूरिन बहुत ज्यादा बनता है, अगर एडीएच का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो यूरिन बहुत कम निकलेगा। ये अपन कंसीडर करेंगे, एंडोक्राइन सिस्टम की बात करेंगे या डीसीटी के अंदर भी मैं आपको बताऊंगा कि एडीएच कहां पे पूरी किडनी में एक्ट करता है। एडीएच एक्ट करता है आपके डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स पे। पीसीटी पर कभी भी एडीएच एक्ट नहीं करता, ये करेगा आपके डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स पे। राइट बच्चा लोग, मेरी बात आप कंसीडर कर पा रहे हैं, यस और नो? ठीक है जी, बिल्कुल आपने सही लिखा खेमराज कि अगर एडीएच ज्यादा हो जाए तो यूरिन कम पास आउट होगा, अगर एडीएच कम हो जाए तो यूरिन बहुत ज्यादा पास आउट होगा। डन बेटा जी, आगे बढ़े अपन। इतनी बात कंसीडर है सबको कि कैसे आप रीनल थ्रेशोल्ड वैल्यू बताएंगे कि रीनल थ्रेशोल्ड वैल्यू का मतलब क्या है, कब तक हमारी बॉडी जो है इसको टॉलरेट करती रहती है ग्लूकोज को, किस लेवल तक। अगर 180 से ज्यादा हो जाए इसके बाद ग्लूकोज को शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो आपको यूरिन के अंदर ग्लूकोज की अगर प्रेजेंस मिल जाए इसका मतलब कहीं ना कहीं ग्लाइकोसूरिया हो गया है, राइट। ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा तभी जाकर के यूरिन में ग्लूकोज मिलेगा। डन, आगे बढ़ूं मैं। अब सुनिए एक महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट बात है, पीसीटी के अंदर अपन ने क्या-क्या पढ़ा, बस वो इतना दिमाग में रख लीजिए। अब जो बोल रहा हूं पीसीटी में क्या-क्या पढ़ा वो दिमाग में रख लीजिए। PCT proximal convoluted tubule, maximum reabsorption होता है। क्यों होता है साहब? क्योंकि वहां पे क्या प्रेजेंट होते हैं, माइक्रोविलाइज। माइक्रोविलाइज क्या करते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, इसलिए रीएब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा। डन, इतनी बात कंफर्म। आगे बढ़ू मैं। पीसीटी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा होते हैं ताकि रीएब्जॉर्प्शन में अगर एनर्जी की जरूरत पड़े तो ये एटीपी की फॉर्म में एनर्जी मिलती रहे, ये भी कंफर्म हो गया। पीसीटी के अंदर ग्लूकोज और अमाइनो एसिड 100% रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। ऐसे कौन से कंपोनेंट हैं जो 100% रीएब्जॉर्ब होते हैं? ग्लूकोज और अमाइनो एसिड। वाटर जो है वो 75 टू 80% तक रीएब्जॉर्ब हो जाता है। इसके अलावा सोडियम और पोटेशियम वो भी रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। ठीक है बच्चा लोग, इसमें कुछ सल्फेट वगैरह हैं जो कि रीएब्जॉर्ब नहीं होते, क्रिएटिन है वो रीएब्जॉर्ब नहीं होता। सब लिखा हुआ है आपके सामने। मैं वन बाय वन करके पीसीटी के अंदर जो रीएब्जॉर्प्शन करवाया अपन ने वो डिस्कस कर देता हूं, फटाफट देख लीजिए। रीएब्जॉर्प्शन किसमें होता है? पीसीटी के अंदर। मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन, पहला क्वेश्चन यहां से उठेगा। 80% तक water, 70% sodium ion, 75% potassium ion, ये भी क्या हो जाते हैं, रीएब्जॉर्ब। पूरा का पूरा ग्लूकोज और अमाइनो एसिड यानी 100% रीएब्जॉर्प्शन। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर कि कौन से कंपोनेंट है जो 100% रीएब्जॉर्ब होते हैं, ग्लूकोज और एमाइनो एसिड। इसके अलावा क्रिएटिनिन और सल्फे, अ, सल्फेट ये रीएब्जॉर्ब नहीं होते। एक अगला लिखा हुआ है nephric filtrate isotonic to plasma, ये भी बात समझने वाली है। यहां पे लिखा हुआ है nephric filtrate isotonic to plasma, जितना प्लाज्मा से फिल्टर होके आया उसका कंसंट्रेशन लेवल उतना ही होता है जितना ऊपर से छन करके आया है। That mean nephric filtrate isotonic to plasma, इतना कंफर्म है। सबसे पहले पीसीटी के अंदर जो मटेरियल आपको मिलेगा वो आइसोटोनिक मिलेगा, राइट, जो प्लाज्मा से होकर के आया है, जैसे प्लाज्मा में था वैसा का वैसा आपको पीसीटी के अंदर मिलेगा। आगे मैं आपको क्लियर करूंगा ये बात कि आइसोटोनिक कैसे, हाइपोटोनिक कैसे, हाइपो कैसे, और फिर यूरिन अल्टीमेटली हाइपरटोनिक कैसे बनता है, ये भी अपन डिस्कस करेंगे आगे। ठीक है जी, आ रहा है समझ में? यस और नो? योगेश शर्मा, प्रीति उपाध्याय, हेलो जी, गुड। ठीक है जी, डन, आगे बढ़ूं मैं। किशन कुमावत, आया समझ में? पीसीटी के बारे में इतनी जानकारी काफी है आपके लिए। पीसीटी में सारी बातें बता सकते हैं कि पीसीटी में अल्टीमेटली क्या-क्या होता है। विलाई तो बता ही दो, माइटोकॉन्ड्रिया बता दो, मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन बता दो, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड का 100% रीएब्जॉर्प्शन बता दो। इसके अलावा आप बता सकते हैं कि यहां पे कुछ आयंस हैं जो भी रीएब्जॉर्ब होते हैं, सोडियम है, पोटेशियम है, ये भी 70 टू 75% रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। डन, आगे बढ़ूं मैं? ओके, ये मैं कंसीडर कर चुका हूं लास्ट क्लास के अंदर। नॉर्मल ग्लूकोज लेवल याद रखेंगे आप 100 mg पर 100 ml, इतना नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल रहता है। कब तक टॉलरेट कर लिया जाता है? 180 तक। इससे ऊपर हो जाए तो ग्लूकोज को शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। रीनल थ्रेशोल्ड वैल्यू याद रखेंगे कि कब तक इसको टॉलरेट कर लिया जाएगा, 180 मिलीग्राम पर 100 ml। ठीक है, इतना कंफर्म। अब ये जो मैंने बनाया हुआ है उसको और थोड़ा समझ लेते हैं ताकि सारी बात कंसीडर हो जाए। किस तरीके से रीएब्जॉर्प्शन की घटना होती है ये भी आपको समझना होगा कि किस तरीके से रीएब्जॉर्प्शन लगातार रीनल ट्यूब्यूल्स में होता रहता है। ठीक है जी, आशीष ने कहा सर रिपीट करो, क्या रिपीट करना है इसमें से? मैंने सिंप्लीफाइड कुछ बातें बताई आशीष कि मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन पीसीटी के अंदर, विलाई माइक्रोविलाई जो है बहुत ज्यादा प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए वहां का सरफेस एरिया पीसीटी के अंदर प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के अंदर बढ़ जाता है। ये बातें मैं यहां पे भी रिपीट करूंगा वापस से। इस पे आ जाओ, पहले फोकस करें कि इस पे क्या कहानी बनती है। इस ट्यूबुलर वाले पोर्शन में एक्चुअल में रीएब्जॉर्प्शन होता कैसे है, बस वो बता देता हूं ताकि सारी बात एक साथ कंसीडर हो जाए। ध्यान से सुनिएगा। प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है ये, और यहां से मान लीजिए कि ये आपका ग्लोमेरुलर वाला पोर्शन है और यहां से छन करके फिल्ट्रेट आ रहा है ल्यूमन ऑफ ट्यूब्यूल्स में। ठीक है, वन बाय वन करके स्टेप बाय स्टेप करके चलूंगा, स्क्रीन पे ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली समझ में आएगा। चैटिंग पे आप फोकस ना करें ज्यादा।
वेद प्रकाश ओके जी सर, अब क्लियर है। ओके आशीष, आ, फिर भी अगर नहीं क्लियर होगा मैं यहाँ पे आशीष क्लियर कर दूंगा, डोंट वरी रहिए आप। एक एक बात मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अगर फिर भी ना समझ में आप वीडियो को आसानी से अपलोड हो जाए, ध्यान से सुनिएगा, अच्छे से आपको वन बाय वन करके चीजें क्लियर हो जाएगी। बस कुछ नहीं करना, आपको याद रखनी है कि ये ये चीजें पीसीटी में होती है। अब होती कैसे है वो मैं समझा देता हूं। यहां पे ये जो रेड कलर में बना हुआ है ये पीसीटी की सेल्स है, वो सेल्स जो कि रीएब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है, या एब्जॉर्प्टिव सेल जिनको बोलते हैं क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स। पीसीटी के अंदर क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स के ऊपर यहां पे कुछ विलाइज वगैरह लगे रहते हैं या ब्रश बॉर्डर सेल्स होती है जिनके थ्रू लगातार रीएब्जॉर्प्शन होता रहता है। रीएब्जॉर्प्शन हो करके इन सेल्स ने रीएब्जॉर्ब करके मटेरियल को कहां डालना है, कहां डालना है आपको समझना होगा। मैं एक बार ये बात क्लीन कर रहा हूं यहां से, थोड़ा सा फोकस रखिएगा मेरी बात पे ताकि सारी बात मैं कंसीडर कर पाऊं आपको। चलिए थोड़ा सा यहां पे देखिएगा कि अब हकीकत में होता क्या है। ये जैसे आपका बोमन कैप्सूल, ये लूप ऑफ हेनले और एक कलेक्टिंग डक्ट। अब एक्चुअल में क्या होता है, जब ये नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर आप पढ़ते हैं तो इस नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर में आप एक चीज तो आसानी से देखते होंगे कि सर इसके अगल बगल में क्या होती है, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी। ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, यहां से जो भी मटेरियल आएगा इस पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में जाएगा, यहां से जो भी मटेरियल आएगा वो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी कलेक्ट करेगी। ये कैपिलरी लगातार वाटर को एब्जॉर्ब करती रहती है, आयंस को एब्जॉर्ब करती है, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड को लगातार एब्जॉर्ब करती रहती है। इसी पोर्शन को मैंने आपके सामने बना दिया, एक कैपिलरी, एक पेरीट्यूबुलर कैपिलरी मैंने आपके सामने रख दी, ये नेफ्रॉन वाला पोर्शन मैंने आपके सामने रखा। इसके अंदर, इसके अंदर होते हैं पर्टिकुलर सेल्स, इन सेल को बोलते हैं क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल, जिनके अंदर माइक्रोविलाई प्रेजेंट होते हैं। ठीक है जी, सुनिए ध्यान से, वन बाय वन करके बता रहा हूं आपको ताकि समझ में आ जाए। अगर मैं सीधा निकलना चाहूं तो निकल सकता हूं, कोई इश्यूज नहीं है इतना, ताकि बस इतना हो जाए कि यार मेरे बच्चों को ये तो पता हो कि रीएब्जॉर्प्शन होता कैसे है। थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर जरूर है, पर ऐसी कोई चीज नहीं है जो समझ नहीं सकते। ठीक है, रटना हमेशा ही है, जिंदगी भर रटते ही आए हैं, बट आज ये बातें रटनी नहीं है। अगर आज रट लिया तो समझाने वाला फिर कोई नहीं मिलेगा। कोचिंग्स में तो वैसे नहीं मिलता, कोचिंग में तो डायरेक्टली बता दिया जाता है कि सर जी ग्लूकोज का 100% रीएब्जॉर्प्शन, अमाइनो एसिड का रीएब्जॉर्प्शन। अरे होता कैसे है वो तो बताओ पहले, वो यहां पे आपको समझना है। देखिए अब यहां पे ये वाला जो पोर्शन है ये है आपकी सेल्स, क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स। ये क्या करती है, रीएब्जॉर्ब कर करके डायरेक्टली मटेरियल को पहुंचा देती है इस पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, ठीक है जी, इसके अंदर इसने मटेरियल को पहुंचा दिया। डन। अब सुनिए, पहुंचाया कैसे? अगर मान लीजिए कि मटेरियल इन सेल के बीच में से होकर के निकल जाए, ये जो सेल है अगर इन सेल के बीच में से होकर निकल जाए तो इस टाइप के रीएब्जॉर्प्शन को बोलते हैं ट्रांससेलुलर रीएब्जॉर्प्शन। मतलब अगर यहां पे कोई मटेरियल, कोई कंपोनेंट, कोई आयंस अगर इसमें से होकर के निकल जाए, इस सेल में से होकर के, फिर इंटरस्टिशियल फ्लूइड में से होकर के और फिर पेरिट्यूबुलर कैपिलरी तक पहुंच जाए, एस इस टाइप के रीएब्जॉर्प्शन को बोलते हैं ट्रांससेलुलर रीएब्जॉर्प्शन। यानी सेल के अंदर से ही मटेरियल निकल करके इंटरस्टिशियल फ्लूइड से होकर के पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में पहुंच जाए। This type of reabsorption is known as transcellular reabsorption. Done. एक और रीएब्जॉर्प्शन होता है पैराट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन। आपसे कोई पूछता है कि किडनी के अंदर रीएब्जॉर्प्शन कितने टाइप का, आप कहेंगे सर दो टाइप का। कौन कौन सा? एक तो होता है ट्रांससेलुलर, एक होता है पैरासेलुलर। ट्रांससेलुलर का मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए कि कोई भी आयंस अगर मान लीजिए पेरिट्यूबुलर कैपिलरी तक पहुंचते हैं और किस में से होकर के, इसकी क्यूबोइडल सेल में से होकर के अगर निकल जाते हैं तो ट्रांससेलुलर। सेल्स के बीच में जो स्पेस बच गया उस स्पेस में से होकर के निकल जाए, दैट मींस पैरासेलुलर रीएब्जॉर्प्शन। दोनों तरीके ही सही है, दोनों तरीके से ये काम चलता रहता है, बस नाम हमें पता होना चाहिए कि ट्रांससेलुलर रीएब्जॉर्प्शन क्या है और पैरासेलुलर रीएब्जॉर्प्शन क्या है। पैरासेलुलर मतलब सेल के दोनों के बीच में से निकल गया, सेल के अंदर में से निकल गया तो ट्रांससेलुलर। डन। आगे बढ़ूं, दोनों रीएब्जॉर्प्शन समझ में आ गए, इस तरीके से होता है। इसके अलावा दो मेम्ब्रेन और होती है यहां पे, एक होती है एपिकल मेम्ब्रेन, एक होती है बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। दो टाइप की मेम्ब्रेन भी यहां पे है, वो भी समझिए। अगर मान लीजिए कि इस सेल का जो एपिकल सरफेस है, यानी ऊपर वाला सरफेस है, इस ऊपर वाले सरफेस पे अगर कोई मेम्ब्रेन लगी हुई है, उस मेम्ब्रेन को बोलते हैं एपिकल मेम्ब्रेन। एपिकल मतलब इस एपेक्स वाले पोर्शन पे, यानी ऊपर वाले पोर्शन पे। डन। एक बताया मैंने बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। बेसो का मतलब होता है बेसल, यानी आधार पार्ट में, लेटरल मतलब साइड में। तो ये जो सेल है इसका साइड वाला पोर्शन तो ये रहा और बेसल वाला पोर्शन ये रहा, तो इन दोनों को मिला करके बोल देते हैं बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। यहां लिखा हुआ है ये रहा बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। तो मैंने आपको क्या-क्या बताया, रीएब्जॉर्प्शन कैसे होता है, कि सर रीएब्जॉर्प्शन दो तरीके का होता है, पैरासेलुलर, ट्रांससेलुलर। ट्रांससेलुलर का मतलब अगर पीसीटी के अंदर क्यूबोइडल एपिथेलियल सेल्स हैं जो कि रीएब्जॉर्प्शन करवाती हैं, जिनके अंदर माइक्रोविलाई ज्यादा होते हैं, अगर उसमें से होकर के कोई मटेरियल जाए और पेरीट्यूबुलर कैपिलरी तक पहुंच जाए, दैट मींस ट्रांससेलुलर। अगर सेल के बीच बीच में से स्पेस में से होकर के निकले, दैट मींस आपको बताना है पैरासेलुलर रीएब्जॉर्प्शन। दो टाइप की मेम्ब्रेन क्रॉस होती है, दोनों टाइप की मेम्ब्रेन को क्रॉस करने के लिए यहां पे ऊपर की साइड होती है एपिकल मेम्ब्रेन और एक साइडों में होती है जिनको बोलते हैं बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। ये भी ध्यान रखेंगे। आपने सोडियम पोटेशियम पंप का नाम सुना होगा कि सर जी सोडियम पोटेशियम पंप काम करता है, रटा होगा आज तक कि सर सोडियम पोटेशियम पंप होता है। ये होता कहां है वो सुन लीजिए। सोडियम पोटेशियम पंप होता है बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पर। यहां की बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पे आपको सोडियम पोटेशियम पंप मिलेगा। आज के बाद ये बात कभी नहीं रटनी ना ऐसा कुछ सोचना कि सर ये सोडियम पोटेशियम चैनल क्या है, है कुछ भी नहीं। सोडियम और पोटेशियम का एक्सचेंज करवाने वाला एक चैनल है। सोडियम को यहां फेंकेगा तो पोटेशियम को वापस ले आएगा, इस तरीके का चैनल चलता रहता है एक इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, जिसको बोलते हैं बेसोलेटरल मेम्ब्रेन। आपसे कोई पूछता है कि किडनी के अंदर सोडियम पोटेशियम पंप चल रहा है, वो कहां है? वो यहां है, इसके बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पे। ये बात मेरे बच्चों को क्लियर हुई? यस और नो? आप अपने साथियों से पूछ लेना, ये बातें कंसिडर नहीं होती। पता होता है कि सोडियम पोटेशियम पंप नाम की कोई चीज होती है। आज आपको कंफर्म हो गया कि कैसे सोडियम पोटेशियम पंप काम करता है। यस और नो बेटा बता दीजिए, समझ में आया कि नहीं आया? अजय, श्रुति, हेलो श्रुति, आशीष, बिल्कुल खेमराज, मैं अभी बताऊंगा कि सोडियम पोटेशियम का काम क्या है, किस तरीके से सोडियम को उधर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में ये फेंक देता है और वापस से पोटेशियम को ले आता है, थोड़ी देर में बताता हूं आपको। हेमंत आया समझ में? Sachin yes sir, Anjali, Anjul Joshi okay ji, Amrit Kaur yes sir, okay. आगे बढ़ूं मैं तो मैंने आपको दो बातें बता दी, दोनों आपको ध्यान में रखनी है कि रीएब्जॉर्प्शन कितने टाइप का? सर दो टाइप का। कौन कौन सा रीएब्जॉर्प्शन? Paracellular, transcellular. Done. Paracellular दोनों सेल के बीच में से होकर निकलेगा, ट्रांससेलुलर सेल के अंदर से होकर के निकलेगा। That's good. दोनों मेम्ब्रेन, एपिकल मेम्ब्रेन जो इसकी सरफेस पे है, बेसोलेटरल मेम्ब्रेन जो इसके यहां इस वाले पोर्शन पे है, इसको बोलते हैं basolateral membrane. Sodium potassium pump कहां है? बेसोलेटरल मेम्ब्रेन के पास। काम क्या है सोडियम पोटेशियम पंप का? सोडियम और पोटेशियम को पंप करवाना, यानी एक को इधर भेजना दूसरे को लेकर के आना। नाम से देख लो ना, सोडियम पोटेशियम पंप। सोडियम को अगर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में फेंक देगा तो पोटेशियम को भी लेकर के आ जाएगा। इस तरीके का चैनल जो है लगातार चलता रहता है। इस तरीके से होता है ये, ये ओपनिंग इस तरीके से होती है, कभी सोडियम आएगा कभी जाएगा, कभी आएगा कभी पोटेशियम आएगा सोडियम जाएगा, इस तरीके से लगातार ये प्रोसेस चलता रहता है। थ्री डी व्यू में थोड़ा सा समझने का प्रयास करें कि सर यहां से सोडियम और पोटेशियम का लगातार एक्सचेंज चलता रहता है पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के पास। ये कैपिलरी क्या है? ये वेसल्स ही तो है जहां पे जाकर के मटेरियल लगातार रीएब्जॉर्ब हो रहे हैं। अब सुनिए एब्जॉर्प्शन कैसे होगा। रीएब्जॉर्प्शन बता तो दिया कि इस तरीके से होगा, इसका इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स आएंगे वो समझ लीजिए। इसको ले जाने के लिए जरूरत होती है ट्रांसपोर्टेशन की। ये वर्ड याद रखेंगे, मैं तीसरा वर्ड डिक्लेयर करने जा रहा हूं। पहले तो रीएब्जॉर्प्शन बताया, मेम्ब्रेन बताई, तीसरा है ट्रांसपोर्टेशन। ये ट्रांसपोर्टेशन चलेगा, ये ट्रांसपोर्टेशन चलेगा दो तरीके का, एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन, पैसिव ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन क्या होगा? आयंस को लेकर के जाना, आयंस का रीएब्जॉर्प्शन करवा देना with the help of ATP. अगर एनर्जी की जरूरत यहां किसी भी पार्ट में पड़ गई आपको, दैट मींस एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन। ये कैसे संभव है? आपने खुद ने कहा कि सर सोडियम आयन, जैसे मान लो कि मुझे सोडियम आयन का रीएब्जॉर्प्शन करवाना है, इस फ्लूइड के अंदर जो नेफ्रिक फिल्ट्रेट यहां बन करके आया है इस ल्यूमन ऑफ ट्यूब्यूल्स के अंदर, पीसीटी के अंदर, उसमें सोडियम तो होगा। आपने थोड़ी देर पहले यहां लिखा था कि सर 70 टू 75% सोडियम है वो रीएब्जॉर्ब हो जाता है। सुनिए ध्यान से, मान लो यहां पे है सोडियम, मैं लिख रहा हूं यहां पे, थोड़ा सा फोकस रखिएगा बात पे, स्क्रीन पे गौर रखिएगा एकदम। सोडियम मैंने रख दिया यहां पे, सोडियम का रीएब्जॉर्प्शन करवाना है। आप में से किसी ने कह दिया सर जी ट्रांससेलुलर करवा दीजिए, मैंने कहा ठीक है करवा देते हैं। ट्रांससेलुलर का मतलब क्या है? सेल के अंदर से ही तो भेजना है। ओके, ये लो जी, सोडियम को भेज दिया अपन ने इसके थ्रू। तो इसने किस किस को क्रॉस किया? पहले सोडियम गया ल्यूमन से गया यहां की सेल्स के पास, कौन सी? क्यूबोइडल सेल के पास, ट्रांससेलुलर सेल से गया ल्यूमन में, ल्यूमन में मतलब इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर, यहां के इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, इंटरस्टिशियल फ्लूइड से फिर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। कितने स्टेप इसने चेंज किए? पहले सोडियम गया सेल के पास, सेल से आगे इंटरस्टिशियल फ्लूइड, इंटरस्टिशियल फ्लूइड से पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। इतना स्टेप जब करेगा तो एनर्जी तो चाहिए ही चाहिए ना। सिर्फ अल्टीमेटली समझ जाओ कि एनर्जी की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी, तो एनर्जी देगा कौन? आपको पता है पीसीटी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा होते हैं, वो एटीपी प्रोड्यूस करते हैं। वो एटीपी के रूप में फिर सोडियम क्या करेगा, पहले सेल, इंटरस्टिशियल फ्लूइड और फिर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में जाकर के रीएब्जॉर्ब हो जाएगा। ये डायरेक्ट ट्रांसपोर्टेशन है जिसके अंदर डायरेक्ट एटीपी इन्वॉल्व होती है। That type of transportation is active transportation. Active transportation में क्या बोला मैंने कि जिसमें हमें एनर्जी की जरूरत पड़ती है। ये एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन भी दो तरीके का होता है, एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी।
एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन भी बेटा दो टाइप का होता है, बिल्कुल प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में सोडियम ही गया है, सिर्फ सोडियम ने कहा कि यहां से यहां और यहां से यहां पहुंचा देते हैं। बट यहां जो नेफ्रिक फिल्ट्रेट बन के आया था उसमें क्या सोडियम ही है क्या? वाटर भी तो है, ग्लूकोज भी तो है, अमाइनो एसिड भी तो है, विटामिन्स भी हैं, बहुत सारी चीजें हैं यहां पे तो। अब वन बाय वन करके समझते हैं। अगर सोडियम यहां से यहां जाने लग गए, एक्चुअल में प्रोसेस होता क्या है, यहां जो सोडियम पंप होता है, अब थोड़ा फिजियोलॉजिकल टर्मिनोलॉजी पे आता हूं मैं, थोड़ा समझिए कि ऐसा होता क्यों है कि सोडियम वहां चला गया। एक्चुअल में समझिए, यहां की जो बेसोलेटरल मेम्ब्रेन है, फोकस रखना, एक भी लाइन मिस मत करना, नहीं समझ में आएगा फिर। यहां की जो बेसोलेटरल मेम्ब्रेन है, उस बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पे होते हैं सोडियम पोटेशियम पंप। ये लगातार सोडियम को यहां से फेंकती रहती है पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर, यहां से लगातार पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर सोडियम को फेंकती रहती है against the concentration gradient, against the concentration, concentration gradient. यहां पे सोडियम की कंसंट्रेशन ज्यादा और यहां पे कम, कम से ज्यादा की तरफ जाएगा तो डेफिनेटली एनर्जी की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी। अगेंस्ट जा रहे हैं ना अपन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के, जब अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, कंसंट्रेशन मैं बता दूंगा थोड़ी देर में कंसंट्रेशन क्या होती है। अगर ये अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जाएगा सोडियम तो एनर्जी की जरूरत पड़ती है, एटीपी चाहिए। सोडियम पोटेशियम क्या करता है, तीन सोडियम के मॉलिक्यूल फेंक देगा, तीन सोडियम के मॉलिक्यूल्स फेंक देगा पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। जब यहां से यहां के जो सेल्स हैं वो लगातार सोडियम को फेंकेंगे तो यहां जो सोडियम आ रहा है वो सोडियम क्या कहेगा, यार मेरे जो साथी हैं वो तो इसमें जा रहे हैं, मैं अकेला क्या करूंगा यहां पे, ये भी निकल पड़ता है। फिर अलग-अलग तरीके से दोनों रीएब्जॉर्प्शन मैंने बता दिए, ट्रांससेलुलर या पैरासेलुलर। तो सोडियम लगातार पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज में जाता रहता है, क्यों? क्योंकि सोडियम पोटेशियम पंप के थ्रू सोडियम लगातार पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में पहुंचते रहते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू। ये सोडियम पोटेशियम पंप सोडियम को फेंकते हैं पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में, इसके कारण यहां पे सोडियम की जो वैल्यू है वो कम होने लगेगी और सारे सोडियम पहुंचने लगेंगे पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। ऐसे में फिर सोडियम ग्लूकोज को क्या बोलेगा कि भैया यहां नहीं है, सारे के सारे सब यहां जा रहे हैं पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर, हमें वहां जाना चाहिए ताकि हम सेफ बच जाएं, वरना तो बाहर निकाल दिए जाएंगे शरीर से। इसे में क्या करता है कि सोडियम तो चला ही जाता है, इसके साथ साथ ग्लूकोज भी हो लेता है, एमाइनो एसिड पूरा का पूरा हो लेता है। इस टाइप के ट्रांसपोर्टेशन को बोलते हैं सेकेंडरी ट्रांसपोर्टेशन। याद रखेंगे secondary active transportation. Direct energy involve किसमें है? सोडियम के साथ। बट सोडियम ने साथ में किसको ले लिया? ग्लूकोज और अमाइनो एसिड को भी ले लिया, इसीलिए वहां पे बना सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन। यस और नो, समझ में आया कि नहीं आया? आंचल, युग, अंजुल, <clears throat> बताइएगा बेटा लोग, फटाफट कंफर्म कर दीजिए मेरी बात को कि सर समझ में आ गया है। आंचल 100% क्लियर है एकदम, कहीं दिक्कत नहीं है। मैं फिर से बोल दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, फिर से, ताकि आप समझ जाएँ सारी बात। साक्षी, खेमराज, ओके। आपको करना क्या, सिर्फ समझना है बेटा, एग्जाम में कहीं नहीं पूछा जाएगा, ये कहीं नहीं पूछा जाएगा। काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है एक तरीके का, ये नहीं पूछा जाएगा, बट पता तो होना चाहिए ना कि ये जा कैसे रहे हैं sodium. Active transportation, primary active transportation, secondary क्या है? प्राइमरी में डायरेक्ट एटीपी इन्वॉल्व रहेगी, सेकेंडरी में डायरेक्ट एटीपी इन्वॉल्व नहीं है, बट एनर्जी सोडियम के थ्रू लग रही है और मॉलिक्यूल्स भाग रहे हैं किधर? पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर। दैट इज द रीएब्जॉर्प्शन। ठीक है, अब मैंने आपको शुरू की क्लासेस में क्या बताया था कि रीएब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन दोनों घटना साथ साथ होती है। अब तो और ध्यान से समझना है आपको, अब और फोकस लगा के समझना है। सुनिए ध्यान से। एक्चुअल में यहाँ पे जो वाटर भी है, वाटर भी चला जाएगा यहाँ पे साथ साथ में। कई बार क्या होता है कि अगर सोल्यूट कम होने लग जाए, अपन तो सीधा सीधा समझते हैं ना डायरेक्टली कि वाटर कैसे रीअब्जॉर्ब होगा, वो भी सुन लीजिए एक बार, उस पे बाद में आएँगे अपन, अ, सिक्रेशन पे। पहले सुनिए वाटर कैसे रीअब्जॉर्ब होगा। सोडियम करवा दिया, ग्लूकोज करवा दिया, वाटर का कैसे होगा? वाटर ऐसे होगा कि अगर सारे के सारे सोल्यूट इधर चले जाते हैं पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में, ये क्या है सोडियम, ये क्या है सोल्यूट ही तो है, ये सोल्यूट क्या है पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में जाएँगे। तो हमेशा ध्यान रखिए जिस तरफ सोल्यूट भागते हैं उस तरफ पानी भी भागता है। ये बात आपको हमेशा ट्रिक बना के रखनी है। सोल्यूट अगर भागेंगे तो पानी भी उनके साथ साथ भाग जाएगा, तो 80% तक पानी जा करके पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में रीएब्जॉर्ब हो जाता है with the process of diffusion. यहां डिफ्यूजन के थ्रू लगातार पानी का रीएब्जॉर्प्शन होता है। वेद प्रकाश, ओके जी, आया समझ में? इतनी बात क्लियर है एकदम क्रिस्टल क्लियर। वाटर कैसे जाएगा? अगर सोल्यूट इस ल्यूमन से कम होकर के पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में पहुँचने लग जाए तो वाटर क्या करेगा, इनके साथ ही हो लेगा with the help of diffusion. Diffusion के थ्रू लगातार पानी इस पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में चला जाएगा और 80% तक का वाटर जो है वो रीएब्जॉर्ब हो जाएगा। डन बच्चा लोग, इतनी बात समझ में आ गई। अब मैंने आपको शुरू में क्या कहा था, रीएब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन की घटना दोनों साथ साथ होती है। रीएब्जॉर्प्शन एंड सिक्रेशन की घटना दोनों साथ साथ। आशीष ने कहा crystal clear, okay Ashish, that's very good. अगर समझ में आया बहुत अच्छी बात है, आपने वन बाय वन करके एक एक चीज को समझा किस तरीके से ये चीजें भागते रहते हैं। अगर आपसे कोई चलता फिरता ही पूछ लेता ना कि ट्रांससेलुलर रीएब्जॉर्प्शन, कि सर जी अब तो पता है ट्रांससेलुलर क्या होता है। ट्रांससेलुलर का मतलब सेल के अंदर से कोई जो मटेरियल है, कंपोनेंट है, वो निकल जाए, दोनों सेल के बीच में से निकल जाए, पैरासेलुलर, ठीक है। एपिकल मेम्ब्रेन यहां पे है, बेसोलेटरल यहाँ पे है, बेसोलेटरल पे ही सोडियम पोटेशियम पंप होते हैं। रीएब्जॉर्प्शन की घटना किस तरीके से होती है कि सर अगर सोडियम मॉलिक्यूल्स सीधा भागते हैं किसकी तरफ, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी की तरफ, तो एनर्जी की जरूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि एक स्टेप से दूसरे स्टेप में जाने के लिए एक, आ, जो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट काम हो रहा है उसके अंदर एनर्जी की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी। कोई चीज कम से अगर ज्यादा की तरफ चली जाती है तो ये होता है against the concentration gradient, right. अगर ऐसा होगा तो एनर्जी चाहिए, एनर्जी कौन देगा? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया से एटीपी प्रोड्यूस होगी। आगे बढ़ूं, ओके, फिर से सुनिए, यहां तक तो सही है, बात कंफर्म हो गई। अब जो मैं बताने जा रहा हूं उस बात को थोड़ा फोकस करके ध्यान से सुनिएगा, लास्ट एंड फाइनल पोर्शन कि सर सिक्रेशन कैसे होगा। सिक्रेशन के लिए तो आपको याद रखना पड़ेगा कि सर सिक्रेशन में हाइड्रोजन आयन सिक्रेट होंगे, अमोनिया सिक्रेट होगी और पोटेशियम आयन सिक्रेट होंगे। अब थोड़ा सा ध्यान से सुनिए, मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं ताकि समझ में आ जाए सारी बातें। ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड को मैंने खाली कर दिया, ये ल्यूमन को भी मैंने खाली कर दिया क्योंकि रीएब्जॉर्प्शन करवा चुके हैं। अब सुनिए, थोड़ा सा ध्यान लगा करके सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा। मैंने आपको क्या कहा था कि सर रीएब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन की घटना दोनों साथ साथ होती है। रीएब्जॉर्प्शन तो यहां से पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में करवा दिया, सिक्रेशन क्या होगा? वो हार्मफुल सब्सटेंस जो जिनकी शरीर में इतनी जरूरत नहीं है उनको सिक्रेट कर दिया जाएगा। फिर ब्लड में वो हार्मफुल सब्सटेंस आपको मिलेंगे। फिर कुछ ऐसे मटेरियल होंगे जो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी से अल्टीमेटली पहुंचेंगे पीसीटी के थ्रू या ट्यूबुल्स के थ्रू, फिर शरीर से बाहर निकाले जाएंगे। जैसे हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन, हाइड्रोजन आयन्स भी निकाल दिए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अमोनिया है, कोई काम की नहीं है, वो भी निकाल दी जाएगी, डन। इसके अलावा कुछ एक आयंस इसमें मैंने लिख रखे हैं, पोटेशियम, हाइड्रोजन आयन और अमोनिया। आप तीन याद रख लो कि इनका सिक्रेशन होता है। सिक्रेशन की बात आ जाए, तीनों याद रख लो कि सर हाइड्रोजन, अमोनिया, पोटेशियम और कुछ सर्टेन ड्रग्स भी होती है जिनको शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है, राइट। बच्चा लोग ध्यान से सुनिए कि कैसे निकलता है। आपको एक बात तो समझनी होगी, ये हाइड्रोजन आयन आया कैसे, इनका सिक्रेशन हुआ कैसे। इनके हाइड्रोजन के सिक्रेशन की शुरुआत होती है कार्बन डाइऑक्साइड से। ये बात आप ध्यान रखेंगे। कोई भी पूछ सकता है कि हाइड्रोजन आयन आया कहां से? कार्बन डाइऑक्साइड से। एक्चुअल में हाइड्रोजन आयन की शुरुआत कार्बन डाइऑक्साइड से ही होती है। कैसे होती है वो भी सुन लीजिएगा एक बार। बताइए जी खेमराज, हाँ खेमराज मैं थोड़ी देर में करता हूं प्राइमरी और सेकेंडरी में, अभी इसको कंटिन्यू कर देता हूं, फिर प्राइमरी और सेकेंडरी में आपको कंफ्यूजन दूर कर देता हूं अभी, ठीक है। प्राइमरी में डायरेक्ट एटीपी इन्वॉल्व होती है, सेकेंडरी में डायरेक्ट एटीपी इन्वॉल्व नहीं होती, बस इतना सा फर्क है। बाकी जिसके थ्रू एटीपी इस्तेमाल हुई है उसी के थ्रू फिर मॉलिक्यूल्स निकल जाते हैं। जैसे सोडियम निकले, उनके लिए एनर्जी की जरूरत पड़ी, उसी एनर्जी की जरूरत के थ्रू ही फिर ग्लूकोज भी उसके साथ साथ हो लिया, ये सेकेंडरी हो गया। ठीक, आगे बढ़ूं, सुनिए, आपको मैंने कहा पेरीट्यूबुलर कैपिलरी से हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन होगा, अमोनिया का सिक्रेशन होगा, पोटेशियम आयन का सिक्रेशन होगा। तो पोटेशियम तो सीधा सीधा समझ जाओ कि सोडियम पोटेशियम पंप क्या करेगा, तीन अगर मान लीजिए सोडियम के मॉलिक्यूल्स पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में भेज देगा तो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी से दो पोटेशियम उठा लाएगा, दो पोटेशियम को वापस उठा लाएगा। सोडियम पोटेशियम चैनल करता क्या है, सोडियम को उठा उठा के पटक देता है, कहां पे, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में, फिर वहां से कुछ पोटेशियम आयंस भी है वो उनको ले आता है। इस तरीके से पूरा आयोनिक बैलेंस है वो किडनी में बना रहता है। सोडियम को इधर, पोटेशियम को इधर, फिर सोडियम, फिर पोटेशियम, इस तरीके से इनका बैलेंस है वो बना रहता है। तीन सोडियम के मॉलिक्यूल अगर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में फेंक देगा सोडियम पोटेशियम पंप, तीन सोडियम मॉलिक्यूल फेंकेगा तो दो सोडियम मॉलिक्यूल को अपनी तरफ वापस भी ले आएगा। डन। इस तरीके से आयोनिक बैलेंस और पीएच मेंटेन रहती है। ठीक, आगे बढ़ता हूं। मैंने आपको क्या कहा कि सर जी हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन होता है, वही समझा रहा हूं हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन होता कैसे है। सुनिए, एक्चुअल में पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के थ्रू क्या आएगी, कार्बन डाइऑक्साइड आ गई जी, डन। पीसीटी के अंदर जो सेल्स हैं उन सेल्स का जो मेटाबॉलिक वेस्ट है वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। अल्टीमेटली अपन ने डाइजेशन एब्जॉर्प्शन में पढ़ा तो था कि cells ultimately glucose carbohydrate fat के खाने के बाद बनाती क्या है, बनाती क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। ठीक है, तो वही बता रहा हूं कि कार्बन डाइऑक्साइड तो लगातार इन सेल से बन ही रही है और यहां पे पड़ा हुआ पोर्शन क्या है, पानी। तो H2O और कार्बन डाइऑक्साइड आपस में रिएक्शन करेंगे और बना देंगे H2CO3, H2CO3 ये बना देंगे। इसी पोर्शन में ये रिएक्शन चल रही है। ठीक है, ये जैसे ही यहां पे पहुंचे कार्बन डाइऑक्साइड यहां से भी आ गई और सेल्स के थ्रू भी कार्बन डाइऑक्साइड आ गई। ठीक है, सेल्स ने मेटाबॉलिक वेस्ट बनाया, उसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड। पेरीट्यूबुलर कैपिलरी से भी कार्बन डाइऑक्साइड। डन। यहां पड़ा हुआ पोर्शन क्या है, वाटर। तो H2O और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों रिएक्शन करके एक एंजाइम की हेल्प से, यहां एक एंजाइम आएगा CA, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम, इस एंजाइम की मदद से ये कन्वर्ट हो जाएगा H2CO3 में। और जब H2CO3 बनेगा तो इसमें से HCO3 जो बाइकार्बोनेट है वो तो लौटा दिया जाएगा पेरीट्यूबुलर कैपिलरी को, वापस HCO3 इसमें रीएब्जॉर्ब हो जाएगा। जो बन गया HCO3 वो वापस पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में रीएब्जॉर्ब हो जाएगा।
बट इसमें जो एक H प्लस और आ गया वो H प्लस आ जाएगा पीसीटी के अंदर as a secretion, as a secretion. इस तरीके से H पॉजिटिव आयन जो है वो शरीर से बाहर निकलते हैं। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? यस और नो? आशीष, खेमराज, आंचल, आ रहा है समझ में कि किस तरीके से हाइड्रोजन आयन बनते हैं? ये बात आपको समझनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं सीधा बता दूं कि हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन होता है तो बात समझ में नहीं आती। अब आपको पता चला कि हाइड्रोजन आयन कैसे आता है। हाइड्रोजन आयन आता है कार्बन डाइऑक्साइड से। कार्बन डाइऑक्साइड और यहां पड़े हुए पानी के साथ रिएक्शन करके बना देता है H two C O three, right. H two C O three किसकी मदद से बना? कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की मदद से बना। उसके थ्रू एच टू सी ओ थ्री वापस टूटेगा तो एच सी ओ थ्री तो चला जाएगा पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में और H पॉजिटिव आ जाएगा पीसीटी के अंदर। इस तरीके से H पॉजिटिव का सिक्रेशन होता है। पंडित जी ने कहा तीन सोडियम आयन। पंडित जी एक बात सोचिएगा कि आप इन चीजों को यहां पे ला रहे हो और वापस भेज भी तो रहे हो, जितनी चीज कुछ ला रहे हो कुछ भेज भी तो रहे हो। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि इसमें पोटेशियम है ही नहीं। यहां से जब पोटेशियम आएगा तो पीसीटी में क्या पोटेशियम है ही नहीं क्या? ऑलरेडी है ना पोटेशियम, जो वापस रीएब्जॉर्ब भी तो हो रहे हैं। अपने थोड़ी देर पहले तो लिखा कि सोडियम का भी रीएब्जॉर्प्शन, पोटेशियम का भी रीएब्जॉर्प्शन, ठीक। इसके थ्रू कुछ पोटेशियम आयन वापस भी जो आ जाते हैं ताकि एक्सेस ना हो जाए, इसके थ्रू फिर वापस पोटेशियम बाहर आ जाते हैं। इस तरीके से बैलेंस चलता है। आप थ्री और टू पे मत जाओ, थ्री और टू एक तरीका है बताने का कि तीन सोडियम आयन फेंकेगा तो दो ले आएगा, तो वापस पोटेशियम जा भी तो रहा है वापस, ये भी तो अपन ने कहा। डन। शाहिद, लोकेश, आंचल, युग, क्लियर है बेटा एकदम? कहीं कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्यूरियोसिटी? आपको ये बात समझनी चाहिए। मैं मानता हूं कि अगर मैं सीधा बता के निकल जाऊं कि सिक्रेशन होता है बेटा हाइड्रोजन आयन का, पोटे, इनका, अ, हाइड्रोजन आयन के साथ कुछ पेनिसिलियम जो कुछ ड्रग्स वगैरह होती है इनका भी सिक्रेशन साथ साथ में हो जाता है, तो अगर ये डायरेक्टली बता दूं तो मजेदार बात नहीं होती। फिर ये समझना तो होगा ना कि ये हाइड्रोजन आयन सिक्रेट हुआ कैसे फिर। यस सर, क्लियर है एकदम, ओके जी, दैट्स वेरी गुड। तो सुनिएगा यहां से, अपन ने रीएब्जॉर्प्शन बता दिया, सिक्रेशन भी बता दिया, इस तरीके से लगातार ये प्रोसेस आगे बढ़ता रहता है। अब सुनिए कि लूप ऑफ हेनले में लास्ट पोर्शन और सुन लीजिए कि लूप ऑफ हेनले में क्या हाल होता है। हाँ बिल्कुल रेनू जी, आप अपना क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं नीचे, अगर मेरा ध्यान चला जाता तो मैं फटाफट आपकी तरफ जरूर देखूंगा। लिखिए फटाफट आप क्वेश्चन। चलिए देखिएगा एक बार।
चलिए इसको मैं क्लीन कर देता हूं एकदम। आपको हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन समझ में आया कि अल्टीमेटली हाइड्रोजन का जो सिक्रेशन होगा वो होगा कार्बन डाइऑक्साइड से। सेल भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रही है। Urea, uric acid, creatinine level बढ़ जाएगा। आप सुनिए, अगर मान लीजिए ये किडनी के कुछ एबनॉर्मल फंक्शंस हैं, अगर किडनी एबनॉर्मल फंक्शन करती है तो ऐसी सिचुएशन में भी जो फिल्ट्रेशन वाला प्रोसेस, सिक्रेशन वाला प्रोसेस, ये जो प्रोसेस मैं बता रहा हूं आपको, ये फिर ढंग से नहीं हो पाएंगे। ऐसी कंडीशन में फिर ना तो फिल्टर ढंग से होगा, जो चीजें अपन बता रहे हैं कि मटेरियल यहां चला जाएगा, सोडियम यहां चला जाएगा, अगर किडनी ढंग से काम नहीं करती है तो मान लीजिए कि सोडियम पे बात कर लें, यूरिया यूरिक एसिड तो बात की बात है, सोडियम ही बाद में रीएब्जॉर्ब नहीं होगा। अगर सोडियम शरीर से बाहर निकलेगा तो सीधा सीधा कंसेप्ट समझ जाओ, ये पानी को साथ ही ले जाएगा अपने, और सोडियम अगर शरीर से बाहर निकला तो पानी भी साथ जाएगा। हमेशा कंसेप्ट ध्यान में रखो, सोडियम शरीर में रुक गया, पानी रुक गया, यानी हाइपरवोलीमिया। सोडियम शरीर से बाहर निकल गया तो आप समझ जाओ पानी की भी कमी हो जाएगी, हाइपोवोलीमिया। ये कंसेप्ट आपके दिमाग में हमेशा रहना चाहिए कि सोडियम हमेशा पानी को अपने साथ ही रखता है, जैसे जैसे सोडियम बाहर निकलेगा वैसे वैसे पानी को भी ले जाएगा। एबनॉर्मल कंडीशन अगर हो जाती है तो हाइपोवोलीमिया और हाइपरवोलीमिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। किडनी अगर काम नहीं करेगी, फिल्टर नहीं करेगी, किडनी का काम क्या है? हार्मफुल मेटाबॉलिक वेस्ट को शरीर से बाहर निकाल देना। वो वेस्ट मेटाबॉलिक प्रोडक्ट है वो कैसे बाहर निकलेंगे? जब किडनी अच्छे से फंक्शन करेगी तो नॉर्मल यूरिया यूरिक एसिड शरीर से बाहर निकलता रहता है। अगर मान लीजिए कि इनका लेवल बढ़ जाए, किडनी के फंक्शन ने काम करना खत्म कर दिया, तो अलग-अलग डिसऑर्डर, अलग-अलग कंडीशंस जनरेट हो जाती हैं। मेडिकल सर्जिकल में बहुत सारे डिसऑर्डर्स मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है जी, डन। आगे बढ़ूं, चलिए। आपने कई बार सुना होगा ना कि किडनी फेल हो गई, क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ गया। वो क्रिएटिनिन का लेवल कैसे बढ़ा? क्योंकि किडनी के फंक्शंस खत्म हो चुके हैं, इसलिए उसका लेवल बढ़ चुका है और हमें अंदेशा हो चुका है कि किडनी ने काम करना बंद कर दिया है। ऐसी कंडीशन में धीरे धीरे, अगर मान लो धीरे धीरे किडनी के अंदर आ, काम करना फंक्शन, किडनी के फंक्शन धीरे धीरे अगर कम होते हैं तो स्लोली स्लोली क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ता चला जाता है। एक मोमेंट आता है कि बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाए तो अपन समझ जाते हैं कि किडनी के फंक्शंस खत्म हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। अब मैंने लूप ऑफ हेनले वहां पे लिखा है, तो लूप ऑफ हेनले पे थोड़ा सा और आते हैं, फिर मैं आपको फ्री कर देता हूं। डन, सुन लीजिए फटाफट। लूप ऑफ हेनले में क्या होता है? ये आपका लूप ऑफ हेनले, इसमें मैंने थिक और थिन सेगमेंट नहीं बनाया, सिंपली समझ जाओ होता क्या है। ये है आपका डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ये है आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ठीक है। डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले के अंदर क्या खास बात होती है, वन बाय वन एक एक लाइन समझ जाओ बस फटाफट। डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले के अंदर वाटर को तो बाहर वापस पेरीट्यूबुलर कैपिलरी को दे दिया जाता है। ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरी है, इसमें वाटर को लौटा दिया जाता है। जैसे जैसे पीसीटी के थ्रू लूप ऑफ हेनले की तरफ आएंगे, वैसे वैसे डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले के अंदर एक कैपेबिलिटी है, ये वाटर को तो शरीर से बाहर, वाटर को तो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में रीअब्जॉर्ब करवा देगी और खुद के पास आयंस वगैरह रख लेती है। इन आयंस वगैरह को ये रोक करके रखती है, सोडियम है, पोटेशियम है, इन सबको अपने पास रोक के रखती है, इनका रीअब्जॉर्प्शन नहीं करवाती descending loop of Henle. PCT के अंदर तो सब कुछ करवा दिया था reabsorption, but descending loop of Henle की खास बात होती है, ये पानी का तो रीअब्जॉर्प्शन करवा देगा बट आयंस को अपने पास ही रखेगा। यूं कह दें कि ये सोडियम आयन या पोटेशियम आयन या जो भी आयंस हैं इनके लिए इंपरमिएबल होती है, ठीक है, इनको बाहर नहीं जाने देती। इस तरीके से समझो, ये इंपरमिएबल होती है, इनको बाहर नहीं जाने देती या रीएब्जॉर्प्शन नहीं करवाती। तो आप मुझे बता दें, एक कंसेप्ट हमेशा ध्यान में रखो कि कंसंट्रेशन होता क्या है। उस कंसंट्रेशन को एक शब्द में मैं खत्म करता हूं, जिंदगी भर का डाउट खत्म हो जाएगा। कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, देखिएगा यहां पे कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन का मतलब होता है, आप हिंदी में याद रखिएगा इसको, इसी तरीके से याद रखा जाएगा। कंसंट्रेशन मतलब गाढ़ापन, इस तरीके से याद रखो। कंसंट्रेशन मतलब गाढ़ापन। अगर किसी चीज के अंदर से पानी निकाल देंगे तो उसके अंदर गाढ़ापन बढ़ेगा कि कम होगा? अगर कोई मान लीजिए मेरे पास कोई बीकर है, जैसे मान लो इसके अंदर मैंने बहुत सारे, ये जैसे पानी है आपके सामने, इस पानी में मैंने बहुत सारे एलिमेंट्स डाल दिए, सोडियम, पोटेशियम, बहुत सारी चीजें डाल दी इसमें, बट धीरे धीरे मैंने पानी को निकालना शुरू कर दिया। ऐसे में जो मटेरियल होगा वो उसका गाढ़ापन बढ़ेगा कि कम होगा? बढ़ेगा, यानी कंसंट्रेशन लेवल उसका ज्यादा हो जाएगा। यही तो मैं कह रहा हूं कि इस पीसीटी के अंदर जब आप देखेंगे, यहां पे इस लूप ऑफ हेनले की तरफ देखेंगे तो पानी तो निकल रहा है, पानी तो निकल रहा है, बट सोडियम पोटेशियम आयन जो है वो इस लूप ऑफ हेनले में पड़े हुए हैं, तो कंसंट्रेशन लेवल बढ़ जाएगा। तो यूं कह सकते हैं कि पीसीटी से डीसीटी की तरफ आते हैं या पीसीटी से लूप ऑफ हेनले की तरफ बढ़ते हैं, वैसे वैसे कंसंट्रेशन बढ़ता जाता है। क्यों? क्योंकि पानी तो रीअब्जॉर्ब हो रहा है, पानी तो निकल रहा है वहां से, इसीलिए कंसंट्रेशन लेवल बढ़ जाता है। ठीक है, अगर कंसंट्रेशन यहां पे बढ़ गया तो यहां जो आपको डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में जो आपको मिलेगा वो मिलेगा हाइपरटोनिक, हाइपरटोनिक। तो इस टाइप का सॉल्यूशन कहां मिलेगा? हाइपरटोनिक। शुरुआत में जब अपन नेफ्रिक फिल्ट्रेट से पढ़ के आ रहे थे बोमन कैप्सूल के थ्रू, यहां जो मटेरियल आ रहा था वो आइसोटोनिक था, आइसोटोनिक टू द प्लाज्मा। धीरे धीरे लूप ऑफ हेनले की तरफ बढ़े तो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में ये हो गया हाइपरटोनिक। क्यों? क्योंकि पानी तो निकल गया, मटेरियल्स बच गए, आयंस बच गए, वो इंपरमिएबल है, वो यहां से निकल नहीं सकते, इसीलिए हाइपरटोनिक सॉल्यूशन हो गया। कहां पे? डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में।
फिर आगे बढ़ते हैं, एक मोमेंट आता है कि इस लूप ऑफ हेनले का जो सेंटर पार्ट है, यहाँ पे, यहाँ पे कंसंट्रेशन लेवल टॉप पे पहुँच जाता है, हाई लेवल पे पहुँच जाता है। या यूँ कह दें कि अगर यहाँ शुरू में 300 ऑस्मो मिलीलीटर थी कंसंट्रेशन, तो यहाँ पे 1200 हो जाती है। इतना फर्क आ जाता है, इतना कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, इतना गाढ़ापन बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि पानी तो क्या हो गया, रीएब्जॉर्ब हो गया धीरे धीरे, बट आयंस को इसने नहीं जाने दिया। किसने? लूप ऑफ हेनले ने। डिसेंडिंग की बात कर रहा हूँ, अब असेंडिंग पे आऊँगा थोड़ी देर में। बढ़ेगा सर आंचल, समझ में आई बात? खेमराज, कंसंट्रेशन इंक्रीज, बिल्कुल सही लिखा आपने, डन। आगे बढ़ सकता हूँ बच्चा लोग, इतनी बात समझ में आई आपको? साक्षी, हाँ हाँ बिल्कुल, मैं टिश्यू के बारे में बताऊँगा, थोड़ा सा इंतजार कीजिए ताकि मैं ये बात कंफर्म कर पाऊँ। आपको हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक समझ में आया कि हाइपरटोनिक कहाँ होता है? हाइपरटोनिक होता है डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में। ये बात आपको कोचिंग में कोई नहीं बताएगा, डेफिनेटली कॉलेज में भी नहीं बताएगा, सिर्फ इतना ही बताया जाएगा descending loop of Henle. Yes, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ सकता हूँ जी? ओके, अब सुनिए, अब आपको डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में सॉल्यूशन कैसा मिला? हाइपरटोनिक। आगे बढ़ता हूँ, अब पहुँच गए अपन असेंडिंग लूप ऑफ हेनले। इसमें मैं थिक सेगमेंट, थिक सेगमेंट की कोई बात नहीं की है, सिंप्लीफाइड बताया मैंने। आगे बढ़ा मैंने असेंडिंग लूप ऑफ हेनले की तरफ। असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में क्या होता है? असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में इसका अपोजिट होता है। ये क्या करता है, यहाँ पे पानी को तो अपने पास रख लेता है, जो बचा हुआ पानी आ रहा है ना इसमें, उसको तो रख लेता है, बट आयंस को बाहर फेंक देता है, आयंस को बाहर फेंक देता है पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में। यहाँ उल्टा होता है इसका, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में अपने सोडियम आयन पोटेशियम आयन को रख लिया इसने, आयंस को रख लिया, पानी को फेंक दिया, तो हाइपरटोनिक बन गया। बट जैसे जैसे अपन असेंडिंग लूप ऑफ हेनले की तरफ बढ़ते हैं, वहाँ पे ये पानी को तो रोकता है और आयंस को लगातार पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में फेंक देता है। ऐसी सिचुएशन में हाइपरटोनिक कन्वर्ट हो जाएगा हाइपोटोनिक में। तो आपको बताया जाएगा कि हाइपोटोनिक क्यों हो गया यहाँ पे, क्योंकि आयंस को तो इसने फेंक दिया पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में और पानी को रोक लिया इसने, जो भी पानी आ रहा है इसमें से उस पानी को रोक लिया। इसके लिए यहाँ परमिबिलिटी बढ़ जाती है कि सर आयंस को फेंका जाए और पानी को रोक के रखूँगी, तो इसने असेंडिंग लूप ऑफ हेनले ने पानी को रोका, आयंस को फेंक दिया। तो आपसे पूछा जाता है आइसोटोनिक कहाँ पे मिला? पीसीटी में, आइसोटोनिक टू द प्लाज्मा। उसके बाद हाइपरटोनिक कहाँ मिला? डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में। फिर वापस से आपको क्या मिला? हाइपोटोनिक, फिर हाइपोटोनिक हुआ। आगे जा करके अल्टीमेटली धीरे धीरे क्या होगा, अल्टीमेटली आयंस वगैरह की ज्यादा संख्या बढ़ती जाएगी, सिक्रेशन ज्यादा होता जाएगा, आयंस वगैरह ज्यादा मिलेंगे। ऐसी सिचुएशन में लास्ट में जो यूरिन बनेगा वो हाइपरटोनिक होगा। डीसीटी के थ्रू कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वहां पे आपको मिलेगा हाइपरटोनिक, इसीलिए यूरिन जो होता है वो हाइपरटोनिक होता है। डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स पे आगे की क्लासेस में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एंटी डायूरेटिक हार्मोन के रिसेप्टर होते हैं डीसीटी के पास और वहां पे कैसे एडीएच एक्शन करता है। ये बातें नेक्स्ट क्लास में अपन पढ़ेंगे। तब तक के लिए इतना दिमाग में रखिएगा कि सर किस तरीके से कंसंट्रेशन अलग-अलग होती चली जाती है। पीसीटी, पीसीटी के अंदर आइसोटोनिक था, डीसीटी में, आ, लूप ऑफ हेनले में जो डिसेंडिंग वाला पोर्शन है उस डिसेंडिंग वाले पोर्शन में क्या हुआ, उस डिसेंडिंग वाले पोर्शन में पानी तो निकल गया, कंसंट्रेशन बढ़ गया, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, ठीक। और अगर अपन बढ़े असेंडिंग लूप ऑफ हेनले की तरफ तो इसने क्या किया, पानी को तो रोक के रखा, आयंस को बाहर फेंक दिया पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर। ऐसे में फिर यहां पे आपको हाइपरटोनिक मिलेगा। तो अल्टीमेटली आपको क्या मिला, आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, फिर हाइपोटोनिक, फिर यूरिन अल्टीमेटली निकलेगा हाइपरटोनिक। यूरिन अपनी यहां पे प्लाज्मा से चार गुना ज्यादा कंसंट्रेटेड मिलेगा, ठीक है। जितना फिल्टर होकर के आया था उसका फोर टाइम, चार गुना ज्यादा कंसंट्रेशन यूरिन आपको मिलता है। एक से डेढ़ लीटर यूरिन पर डे अपन पास आउट कर देते हैं, ठीक है Ashish, no doubt, all is clear. Ved Prakash, Shahid, मजा आ रहा है आपको, इंजॉय कर पा रहे हो आप इस बात को लेकर के? अगर मैं डायरेक्टली बोल के निकल सकता था तो कोई इश्यूज भी नहीं था। इतना डीप में बताने का मतलब था कि अगर बच्चे आप लोग अपना टाइम यहां पे लगा रहे हो तो कम से कम यूटिलाइज तो करके देखो। ये बात आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी, coaching कॉलेजेस के अंदर नहीं बताई जाती ये बातें। बट मैं चाहता हूं कि अगर यहां Anatomy पढ़ रहे हो तो एक एक बात कंसीडर होनी चाहिए, चाहे वो बात मुझे सौ बार ही बतानी पड़ जाए, ठीक है, समझ में आना चाहिए। फिर भी अगर आपके डाउट्स हैं आप मुझसे instagram, फेसबुक पे पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। Amrit Kaur excellent, okay ji, that's very good. तो याद रखना होगा डीसीटी में क्या हुआ, सॉरी लूप ऑफ हेनले में क्या हुआ, डिसेंडिंग पार्ट में क्या था, असेंडिंग में क्या था, और कंसंट्रेशन आपको सबसे ज्यादा कहां मिली, इस लूप ऑफ हेनले के मैक्सिमम लूप पे, जहां पे सबसे ज्यादा ऑस्मोलिटी बढ़ जाती है। तीन सौ से लेके चले थे, बारह सौ पे खत्म होते हैं अपन, इसलिए कंसंट्रेशन बढ़ जाती है। साहिद, कपिल सर असली मजा तो टिश्यू में आएगा, टिश्यू बताओ, आज के लिए स्किप करते हैं टिश्यू, <clears throat> आज के लिए टिश्यू को स्किप कर देते हैं, कल की क्लास में डिस्कस कर दें टिश्यू, या आज ही करें? चलो सुन लो फिर, चलो सुन लो सुन लो। जब आप लोग इतना बेसब्री से वेट कर रहे हो तो क्यूबोइडल बताना तो बनता है, बिल्कुल।
क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू के एग्जाम्पल कैसे याद रखने हैं आपको, चलिए सुन लीजिए। आ, देखते हैं कितने एग्री हैं इस बात को लेकर के, कल पढ़ लेंगे। ओके सर, क्लास का मजा रोज ही बढ़ता जा रहा है। आशीष बिल्कुल, अगर आप पूरा ध्यान लगा करके सुनेंगे मेरी बात को तो डेफिनेटली मैं आपको एक एक बात कंसीडर करूंगा। ऐसा नहीं है कि एकदम से निकाल दिया कि सर जी एनाटमी नाम जो है वो बड़ी चीज है, अगर आप एक भी चीज मिस करते हो मतलब एक पेशेंट को खो देते हो, इतनी बात तो कंफर्म समझनी होगी आपको। अब आज आपको यह भी तो पता चला कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन पूरी किडनी पे नहीं एक्ट करता, पीसीटी में भी एक्ट नहीं करता, डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूबुल पे एक्ट करता है। ये भी तो एक नई बात है आपके लिए। आज तक तो सिर्फ सुनते आए थे एंटी डायूरेटिक हार्मोन किडनी में काम करेगा, जेजी सेल्स वगैरह ये वो वगैरह वगैरह, ऐसा नहीं है। सिर्फ और सिर्फ डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूबुल्स पे ही एक्ट करता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन। चलिए टिश्यू कल करेंगे, ठीक है जी, थोड़ा सा मजा बढ़ाने दीजिए इसको, नहीं हाँ जी <laughs> थोड़ा सा रुक जाइए, कल की क्लास में अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। मैं डेफिनेटली आपको क्यूबॉइडल पूरा बताऊंगा, ठीक है, इतना समझिए बात को आप, कल की क्लास में डेफिनेटली अपन डिस्कस करेंगे। और हाँ, एक जरूरी सूचना, कल की क्लास पूरे दिन ऑफ रहेगी, कल की क्लास सुबह से शाम की ऑफ रहेगी, कोई जरूरी काम है इसलिए आपको कल की क्लास में कोई आप आराम से घर पर बैठ के रिलैक्स रहो। बट संडे को सुबह शाम दोनों टाइम क्लास होगी, वो संडे वाला टाइम अपन कल यूटिलाइज कर सकते हैं आप, ठीक है। संडे को वही सुबह और शाम आपकी क्लासेस कंटिन्यू रहेगी बच्चा, ओके। <laughs> जूम वाली कल छुट्टी है आपकी, ठीक है, जूम वाली कल छुट्टी है, ओके, नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको। चलिए बच्चा लोग अपना ध्यान रखिए बहुत बहुत, गुड नाइट, स्वीट ड्रीम। जब भी नेक्स्ट क्लास होगी क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू पहले डिस्कस होगा, डन। आज थोड़ी सी थकान है तो मुझे नहीं लगता कि मैं उतना एनर्जेटिक होकर के आपको पढ़ा पाऊंगा, आपने एटीपी भी आज मुझे कम दिए हैं। <laughs> ठीक है जी, tomorrow will be holiday, okay definitely कल मॉर्निंग टू इवनिंग कल हॉलीडे रहेगा, रिलैक्स रहो। संडे वाला टाइम कल होगा, बट संडे को सुबह शाम दोनों टाइम क्लास होगी आपकी, ठीक है बच्चा लोग। Bye, good night, sweet dream, take care. तो वो कहानी वो कहावत बोल दिए जाए, सरस्वती के भंडार की बड़ी अनोखी बात, खर्चन से ये बढ़त है बिन खर्चे घट जात। तो बच्चा लोग इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इस पॉजिटिव एनर्जी को स्प्रेड कीजिए, ताकि हर एक बच्चा वो बात समझ पाए जो कोचिंग और कॉलेज तक नहीं समझ सकता। इतनी गारंटी देता हूं, यहां पढ़ लिया एनाटॉमी में कहीं देखने की जरूरत ही नहीं है, किसी भी टीचर के पास कहीं जाने की, किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाने की कोई जरूरत नहीं है। यहीं आपको पूरी एनाटॉमी इतनी खतरनाक तरीके से कंसीडर करवा दी जाएगी, समझाओ, समझो तो ऐसा समझो कि सामने वाले को भी फिर समझा पाओ, ठीक है। इतना अच्छे से हमें समझना है। बिल्कुल जी, love you all, good night, sweet dream, take care. मिलते हैं फिर नेक्स्ट टर्न पे। आप तो स्टोरी सुनाओ। <laughs> बिल्कुल नेक्स्ट टर्न पे जब भी अपनी शुरुआत होगी स्टोरी से ही होगी।